दोस्तों, धीरे धीरे ही सही सरकार अब हर बार पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम का Interest Rate बढ़ा रही है। नए साल 2024 के लिए भी सरकार ने दो बहुत ही पॉपुलर स्कीम का रेट बढ़ा दिया है। आपको याद ही होगा कि अभी तीन महीने पहले ही सरकार ने रिकरिंग डिपॉजिट का रेट भी बढ़ाया था। उसके पहले सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम का रेट भी बढ़ा। तो दोस्तों, सरकार ने नोटिफिकेशन जारी करके अगले तीन महीने के लिए ब्याज दरों का ऐलान कर दिया है। तो अब हम देर नहीं करते हैं और आइए एक एक करके देखते हैं कि अब किस स्कीम पर कितना ब्याज मिल रहा है।
चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम से। अपने अच्छे रेट की वजह से ये बहुत पॉपुलर है। तो दोस्तों, पोस्ट ऑफिस में चार ड्यूरेशन की फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम होती है। ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर इन्हें टाइम डिपॉजिट कहा जाता है, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। ये टाइम डिपॉजिट केवल चार टेन्योर की होती है। ये एक साल, दो साल, तीन साल और पाँच साल में मैच्योर होती है। आप इसमें से किसी भी ड्यूरेशन के लिए फिक्स्ड डिपॉजिट करवा सकते हैं। यहाँ पर अगर आप एक साल के लिए टाइम डिपॉजिट कराएंगे तो 6.9% का Interest Rate मिलेगा। इस रेट के हिसाब से अगर आप एक लाख रुपए एक साल के लिए जमा करेंगे तो आपको एक लाख सात हज़ार इक्यासी रुपये मिलेंगे। पोस्ट ऑफिस की दूसरी फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम दो साल के लिए होती है और इसका Interest Rate थोड़ा सा ज़्यादा है। इसमें सात परसेंट का रेट मिल रहा है। रेट थोड़ा ज़्यादा है इसलिए मैच्योरिटी की रकम भी ज़्यादा होगी। यहाँ पर एक लाख रुपए जमा करने पर दो साल बाद आपको एक लाख चौदह हज़ार आठ सौ अट्ठासी रुपये मिलेंगे।
दोस्तों, अब आ गई है वो स्कीम जिसका रेट इस बार बढ़ाया गया है। जी हाँ दोस्तों, स्कीम तीन साल की टाइम डिपॉजिट है। पहले इस स्कीम का रेट दो साल के टाइम डिपॉजिट के बराबर था, मतलब सात परसेंट ही था, लेकिन अब ये बढ़ गया है।
दोस्तों, post office time deposit की तीन साल की स्कीम का रेट अब 7.1 परसेंट हो गया है और इस रेट के हिसाब से एक लाख रुपए जमा करने पर तीन साल बाद आपको एक लाख तेईस हज़ार पाँच सौ आठ रुपये मिलेंगे। Post office time deposit की आखिरी स्कीम पाँच साल के लिए होती है और इसका रेट बाकी तीनों स्कीमों से काफ़ी ज़्यादा है। इसका Interest Rate साढ़े सात परसेंट है और इस स्कीम में एक लाख रुपए जमा करने पर आपको पाँच साल बाद करीब एक लाख पैंतालीस हज़ार रुपये मिलेंगे।
अगर आपको post office time deposit का रेट कम लग रहा है तो इसका कंपैरिजन स्टेट बैंक की फिक्स्ड डिपॉजिट से कर लीजिए। वहाँ पर रेट तो इससे भी कम है। जैसे पाँच साल की फिक्स्ड डिपॉजिट कराने पर स्टेट बैंक में साढ़े छः परसेंट का रेट मिलता है। तो आइए अब रिकरिंग डिपॉजिट का Interest Rate और मैच्योरिटी अमाउंट देखते हैं।
इस स्कीम में आपको हर महीने एक फिक्स्ड अमाउंट भरना होता है और ये स्कीम पाँच साल में मैच्योर होती है। इस स्कीम का Interest Rate तीन महीने पहले बढ़ाया गया था। इस बार इसमें बदलाव नहीं हुआ है और इसे 6.7 परसेंट पर कायम रखा गया है। अगर आप इस स्कीम में हर महीने दस हज़ार रुपये जमा करेंगे तो पाँच साल बाद आपको सात लाख तेरह हज़ार छः सौ अट्ठावन रुपये मिलेंगे। ये भी स्टेट बैंक के पाँच साल के आरडी से ज़्यादा ही है। तो दोस्तों, पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट का रेट भी पहले की तरह चार परसेंट ही है। वैसे इसको लेकर शिकायत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये अभी भी ज़्यादातर बड़े बैंकों के सेविंग अकाउंट के रेट से ज़्यादा ही है।
दोस्तों, अब बात उस स्कीम की जो बुज़ुर्गों की लाइफलाइन है, क्योंकि इससे सेफ और इतना अच्छा Interest Rate देने वाली कोई दूसरी स्कीम नहीं है। ये स्कीम बैंकों में भी अवेलेबल होती है और इसलिए बुज़ुर्गों के बीच बहुत पॉपुलर है।
सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम 60 साल से ऊपर के लोगों के लिए होती है। वो इसमें एक बड़ी रकम जमा कर सकते हैं और उसके बाद उन्हें हर तीन महीने पर फिक्स्ड इंटरेस्ट मिलता रहेगा और पाँच साल पूरा होने पर मूल रकम वापस मिल जाएगी। आप चाहें तो इस स्कीम को तीन साल के लिए और आगे भी बढ़ा सकते हैं या आप फिर से इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये टैक्स सेविंग स्कीम है। इस स्कीम में आप ज़्यादा से ज़्यादा 30 लाख रुपए इन्वेस्ट कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों, इस स्कीम का Interest Rate 8.2 परसेंट है। इस तरह अगर आप इस स्कीम में 30 लाख रुपए इन्वेस्ट करेंगे तो हर तीन महीने पर साढ़े इकसठ हज़ार रुपये आपको मिलेंगे।
सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में हर तीन महीने पर ब्याज मिलता है, लेकिन अगर आपको हर महीने ब्याज चाहिए तो भी एक स्कीम है, पोस्ट ऑफिस की मंथली इनकम स्कीम। हर महीने ब्याज देती है, हालांकि इसका रेट उतना अच्छा नहीं है।
Post office monthly income scheme में पैसे जमा करने पर हर महीने इंटरेस्ट मिलता है। इस स्कीम का Interest Rate 7.4 परसेंट रखा गया है। इस स्कीम में आप ज़्यादा से ज़्यादा 9 लाख रुपए जमा कर सकते हैं। इस तरह अगर 9 लाख रुपए जमा करेंगे तो हर महीने आपको पाँच हज़ार पाँच सौ पचास रुपये मिलेंगे। पाँच साल बाद आपका 9 लाख रुपए वापस मिल जाएगा। इस स्कीम के जॉइंट अकाउंट में आप 15 लाख रुपए तक जमा कर सकते हैं।
अब पोस्ट ऑफिस की वो स्कीम जिसका नाम आपने ज़रूर सुना होगा, क्योंकि ये बहुत ही पुरानी स्कीम है। पुराने लोग आज भी इसमें अपना ढेर सारा पैसा लगाते हैं।
नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट में पाँच साल के लिए पैसा जमा होता है। इसमें पैसे जमा करने पर टैक्स सेविंग होती है। इसका Interest Rate पाँच साल के फिक्स्ड डिपॉजिट से ज़्यादा होता है। इसका रेट 7.7 प्रतिशत रखा गया है। इसमें आप चाहें जितना पैसा जमा कर सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं है। अगर आप इसमें 10 लाख रुपए जमा करेंगे तो पाँच साल बाद आपको चौदह लाख चौंसठ हज़ार दो सौ सैंतालीस रुपये मिलेंगे।
अब बात उस स्कीम की जिसके बारे में सबसे ज़्यादा उम्मीद है। PPF अकाउंट में लाखों लोगों ने पैसा लगाया है, लेकिन पिछले करीब चार साल से इसका Interest Rate नहीं बढ़ा था, जबकि दूसरी सभी स्कीम का रेट बढ़ चुका है। उम्मीद थी कि इस बार इसका रेट ज़रूर बढ़ेगा।
PPF स्कीम का अकाउंट पोस्ट ऑफिस के अलावा बैंक में भी खुलवा सकते हैं। इसका Interest Rate भी बैंकों के फिक्स डिपॉजिट से काफ़ी ज़्यादा होता है और इसमें टैक्स सेविंग भी होती है। लेकिन इस स्कीम में 15 साल तक पैसा जमा करना होता है। इस दौरान हर साल कम से कम पाँच सौ रुपये जमा करना होता है। वैसे आप किसी भी एक फाइनेंशियल ईयर में ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ लाख रुपए जमा कर सकते हैं। इस स्कीम में लोन और प्रीमेच्योर विड्रॉल की सुविधा भी होती है। तो दोस्तों, इस बार भी इस स्कीम का Interest Rate सरकार ने चेंज नहीं किया है और ये अभी भी 7.1 परसेंट पर बना हुआ है। इस तरह अगर आप PPF अकाउंट में हर महीने पाँच हज़ार रुपये जमा करेंगे तो 7.1 परसेंट के रेट के हिसाब से 15 साल बाद आपको करीब पंद्रह लाख अठहत्तर हज़ार रुपये मिलेंगे। वैसे आगे इसका रेट चेंज हो सकता है, ऐसे में मैच्योरिटी का आंकड़ा भी चेंज हो जाएगा। पोस्ट ऑफिस में एक पैसा डबल करने की भी स्कीम है। इसका नाम है किसान विकास पत्र। इस स्कीम का Interest Rate साढ़े सात परसेंट है। इस रेट के हिसाब से इस स्कीम में पैसा नौ साल सात महीने में डबल हो जाता है। जैसे अगर आप जनवरी 2024 में इन्वेस्ट करेंगे तो अगस्त 2033 में आपको दुगना पैसा मिल जाएगा।
अब बात पोस्ट ऑफिस की उस स्कीम की दोस्तों जिसका रेट इस बार सरकार ने बढ़ाया है। इस बढ़ोतरी के बाद अब इस स्कीम का रेट सबसे ज़्यादा हो गया है।
दोस्तों, हम सुकन्या समृद्धि स्कीम की बात कर रहे हैं। ये स्कीम लड़कियों के लिए है। इस स्कीम में 10 साल से कम उम्र की लड़कियों के नाम पर अकाउंट खुलवाया जा सकता है। इसमें 15 साल तक पैसा जमा करना होता है और 21 साल में इसकी मैच्योरिटी होती है। लेकिन लड़की की शादी या पढ़ाई के लिए पैसा पहले भी निकाला जा सकता है। तो दोस्तों, इस बेहतरीन स्कीम का Interest Rate अब 8.2 परसेंट हो गया है। पहले इसका रेट 8 परसेंट पर ही था। तो दोस्तों, इतने अच्छे ब्याज वाली इतनी सेफ स्कीम आपको कोई दूसरी नहीं मिलेगी। इसलिए अगर आपकी लड़की 10 साल से छोटी है तो उसके नाम पर इस अकाउंट को ज़रूर खुलवाएं। इस स्कीम के नियमों को समझने के लिए आप हमारा ये वीडियो देख सकते हैं। ये पुराना वीडियो है, लेकिन Interest Rate को छोड़कर बाकी नियम वही हैं, इसलिए आप इसे ज़रूर देखिएगा।
तो दोस्तों, इस स्कीम में अगर आप हर महीने पाँच हज़ार रुपये जमा करते हैं तो 8.2 परसेंट के हिसाब से आपको 21 साल बाद करीब सत्ताईस लाख तिहत्तर हज़ार रुपये मिलेंगे। हालांकि यहाँ भी रेट बदलता रहता है, इसलिए मैच्योरिटी की रकम बदल जाएगी। ये ज़्यादा भी हो सकती है और कम भी हो सकती है।
दोस्तों, अब इस बार स्मॉल सेविंग स्कीम का जो रेट तय किया गया है वो मार्च 2024 तक लागू रहेगी। उसके बाद एक बार फिर हमें और बढ़ोतरी का इंतज़ार रहेगा। उम्मीद है कि शायद इलेक्शन से पहले सरकार PPF की ऊंची ब्याज दरों का तोहफा दे दे। दोस्तों, हमारा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इससे आपको नए वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिलेगी।